आज की इस वीडियो में जितना सिंपली हो सके मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि हम अपनी minecraft animation कैसे बनाएं। तो इसके लिए जो मैंने ऐप यूज़ किया उस ऐप का नाम है MineImator। तो उसकी लिंक मैंने नीचे पिन comment में दे रखी है, तो वो आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद गाइज आपको इस ऐप की थोड़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन जरूरत पड़ेगी, जो कि गाइज मैंने अपने पिछले वाले एक वीडियो में डाल दिया है। एक बार गाइज अगर आप पिछले वाली वीडियो देख ले तो आपको एक क्लियर हो जाएगा कि हम किस ऑप्शन से क्या कर सकते हैं। तो गाइज नीचे जो आप टाइमलाइन देख रहे हो ना, यहाँ पे हमने सिंपली की फ्रेम्स लगाने हैं। तो की फ्रेम मतलब हमारी बॉडी की वो पोजिशन को कह सकते हैं हम, तो वो मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी हमारा प्लेयर यहाँ पे स्टिल खड़ा है, तो मैं यहाँ पे पूरी जगह पे एक की फ्रेम लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। मैं जीरो जीरो पे ना डबल क्लिक करके यहाँ पे ऐसे की फ्रेम लगाता हूँ, मतलब ये वाली जो पोजीशन है इस टाइम पर वो मैंने सेव करके रखी है। तो मतलब गाइस जो जीरो वाला फ्रेम है यहाँ पे इसकी ये वाली पोजीशन है। तो गाइस यहाँ पे ना मैंने अब तीन फ्रेम्स का गैप दे दिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो बेसिकली तीन फ्रेम्स मैं आपको इसलिए रिकमेंड करूंगा, उससे ना आपकी एनिमेशन स्मूथ लगती है, तो वो बेटर रहता है। फिर गाइस आपको यहाँ पे जैसे मैं एक काम करता हूँ, मैं अगर अपने प्लेयर का जैसे ये वाली जो लेग है इसे बाहर की तरफ खींच लूँ और जो इसका कोई हैंड है जैसे ये वाला, इसे गाइज मैं यहाँ पे ऐसे सामने की तरफ ले लूँ। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पुरानी वाली जो पोजीशन सेट कर रखी है वो है गाइज हमारे प्लेयर की नॉर्मल वाली पोजीशन, और गाइज यहाँ पे मैंने सेट करके रखी है ऐसी पोजीशन जिसमें इसका गाइज एक हाथ आगे है और एक लेग पीछे है। तो अब अगर अब मैं इसे पीछे से आगे की तरफ लाऊंगा तो आप देख सकते हैं इसने धीरे धीरे अपना हाथ आगे लिया और ये बहुत ज़्यादा स्मूथ लगता है। तो अब गाइज मैं इसे कंट्रोल प्लस जी दबा के फिलहाल के लिए इरेज करने वाला हूँ। और अब गाइज हम एक सिंपल सी वॉकिंग एनिमेशन क्रिएट करते हैं। तो फिलहाल जो इसकी बेसिक पोजीशन है ये हमने यहीं पे सेट करके रखी है। फिर गाइस जब मैं तीन फ्रेम्स आगे ले जाऊंगा तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि जो हमारा प्लेयर है तो उसका जो गाइस जो ये वाला हाथ है ये थोड़ा सा आगे की तरफ हो और जो बाजू है वो थोड़ी बेंड करना चाहता हूँ। मैं थोड़ा इसे ऐसे सेट कर लेता हूँ और जो पीछे वाला हाथ है इसका यानी लेफ्ट वाला हाथ, इसे मैं गाइस लेने वाला हूँ थोड़ा पीछे और थोड़ा सा इसे बेंड। तो राइट लेग थोड़ी सी आगे लेते हैं और इसे हल्की सी बेंड करते हैं, जिससे थोड़ा ना लगेगा कि जैसे आगे की तरफ चलने की कोशिश कर रहा है। मैं येलो वाले को ऐसे थोड़ा सा ले जाऊंगा और इसे हल्का सा बेंड कर देंगे, नहीं थोड़ा कम ही बेंड करते हैं, हाँ इतना ठीक है। अब गाइज अगर आप एनिमेशन देखेंगे, मैं यहाँ पे गाइज एक काम करता हूँ, हेड को ना स्टिल ही रखना है तो हेड पे भी पॉइंट लगाते हैं और जो राइट आर्म है उधर पे भी एक की फ्रेम लगा देते हैं। तो गाइज ये पोजीशन सेट करने के बाद ना आपको हर जगह पे इसका एक की फ्रेम लगा के रखना है ताकि ये पोजीशन सेट कर ले। अब आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं यहाँ से आगे लेता हूँ ये हल्का सा ना इसने अपनी बॉडी आगे की तरफ मूव किया जैसा हमने बनाया था। और फिर से तीन फ्रेम्स आगे आते हैं यहाँ पर और इसे थोड़ा सा और आगे का बनाते हैं। तो मतलब अगर हम चलने की अब अपनी एनिमेशन सोचे तो उसमें थोड़ा सा जो हाथ है वो और आगे होना चाहिए। तो जो हाथ है वो मैंने थोड़ा सा आगे ले लिया और जो लेग है उसे मैं थोड़ा ज़्यादा आगे लेने वाला हूँ और थोड़ा ज़्यादा बेंड भी करने वाला हूँ। और लेफ्ट वाली बाजू को फिलहाल मैं ऐसे ही रखने वाला हूँ। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे हमें करनी है वो ये है कि गाइस हमें अपना जो कैरेक्टर है उसे एज ए होल थोड़ा सा आगे लेना है। तो मैं इतना सा आगे लेता हूँ और यहाँ पे अब इसकी पोजीशन, बॉडी, हेड की सारी पोजीशन को फ्रेम्स लगा देता हूँ। अब गाइस आप देखेंगे तो ये यहाँ से ऐसे आगे की तरफ आया। मुझे पता है ये अभी यहाँ पे बिल्कुल भी स्मूथ नहीं लग रहा, लेकिन इसे धीरे धीरे हम स्मूथ कर लेंगे। तो यहाँ से आपने देखा ये ऐसे थोड़ा आगे की तरफ आया। अब गाइस मुझे क्या करना है ना, इसे नीचे ज़मीन पे लैंड कराना है। उसके लिए क्या होगा ना, जो ये वाली लेग है इसकी लेफ्ट वाली, ये थोड़ी पूरा आगे की तरफ खुल जाएगी और ज़मीन पे आ जाएगी। और जो गाइस इसकी राइट वाली बाजू है ये थोड़ी सी जाएगी पीछे की तरफ और जो लेफ्ट वाली बाजू है ये आगे आएगी। तो अब अगर गाइस हम ये देखें एनिमेशन तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा लग रहा है जैसे आगे की तरफ आया। अब गाइस तीन फ्रेम्स आगे, यानी कि यहाँ पर मुझे फिर से कई फ्रेम्स लगाने हैं, लेकिन इस बार थोड़ा और भी आगे लेना है। यानी कि गाइस अब जो ये वाली लेग है मैं इससे आगे लेने वाला हूँ, तो ये लेग ऐसे आगे जाएगी और जो वो वाली लेग है वो पीछे जाएगी। तो इसे मैं यहाँ से पीछे ले जाता हूँ। और गाइस जो ये वाला हाथ है ये थोड़ा सा और मैं आगे लेने की कोशिश करता हूँ। ओके, तो इतना ठीक है। और इसके जो की फ्रेम्स है वो यहाँ पे सेट कर देते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमें हमारा प्लेयर थोड़ा सा लगा कि जैसे आगे आया, लेकिन यहाँ पे ना एक चीज़ रह गई जो सबसे आगे वाला पोजीशन है। यहाँ पे गाइस जो ये बॉडी का इसका की फ्रेम है ये गाइस मैं करने वाला हूँ डिलीट। इस पर सिंपली हमें सिर्फ क्लिक करके डिलीट कर देना है। ओके, तो मैंने असली में गलती ये हो गई थी कि मैंने ना हमारे प्लेयर को थोड़ा आगे नहीं लिया, तो मैं इसे थोड़ा सा और आगे ले जाता हूँ। तो जैसा कि गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं लग रहा है जैसे आगे आया हमारा प्लेयर। ऐसे मैं चाहूँ तो मैं इसे यहाँ पे जंप करवा सकता हूँ। तो एक काम करते हैं, जंप कराते हैं इसे यहाँ पे। तो गाइज जंप कराने के लिए ना हमारी जो बॉडी है वो थोड़ी नीचे की तरफ आती है, तो मैं इसे ऐसे कर देता हूँ, ऐसे। नाइस, अब ये ठीक है। अब गाइज ऐसे थोड़ा सा पोजिशन लग रही है कि जैसे हमारा प्लेयर जंप करने वाला है। अब एक काम करते हैं, एक बार ये देखते हैं। तो आपने यहाँ पे देखा ये ऐसे आया, फिर यहाँ पे ऐसे कर दिया हमारे प्लेयर ने। और अब गाइस तीन फ्रेम्स आ गई, यानी कि गाइस यहाँ पे ये ऊपर की तरफ जंप करने वाला है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा ना, राइट क्लिक दबा के थोड़ा सा कैमरा चेंज करते हैं एंगल। जो इसकी जो लेग्स है वो पूरा ये बेंड करना छोड़ देगा, क्योंकि गाइस ये आगे की तरफ हमारा प्लेयर जाने वाला है। सिंपली ऐसे रीसेट कर देता हूँ इसकी पोजिशन, जैसे आप राइट में देख सकते हैं। तो ये लगेगा ऐसे जंप करेगा। अब जो ये पूरा बॉडी ऐसे थोड़ा सा आगे की तरफ लेते हैं और इसकी जो हाइट है वो थोड़ा ऊपर की तरफ रखते हैं कुछ ऐसे, ताकि लगे कि जो हमारा प्लेयर है वो थोड़ा ऊपर की तरफ जंप करा है। लेकिन हेड ना मेरे ख्याल से थोड़ा सा बेंडेड होना चाहिए आगे की तरफ। हाँ तो गाइज अब ये ठीक लग रही है एनिमेशन यहाँ पे। फिर जैसे यहाँ पे गाइज ये पहुंचेगा ना, जो की फ्रेम है उन्हें, उनके साथ यहाँ पे हम कुछ भी नहीं करने वाले, क्योंकि ये पूरे सेम ही रहने वाले हैं। अब गाइज जो हमारा प्लेयर उसकी हमें लैंडिंग बनानी है। तो लैंडिंग करने के लिए सिंपल सी चीज़ है, जो हमारी बॉडी है उसकी लेग्स वापस इस साइड से आनी चाहिए। और गाइज जो प्लेयर का हेड है हमारा वो रखने वाला हूँ गाइज मैं नीचे की तरफ। तो अब तीन फ्रेम्स आके यहाँ पे लैंड करने वाला है। हाँ अब गाइज ये ठीक लग रहा है। इसकी जो लेफ्ट वाली लेग है इसमें भी हल्का सा बेंड लाते हैं और थोड़ा सा ऊपर लेनी है ये टांगे। और जो हाथ है वो थोड़े से साइड की तरफ रखने हैं मुझे, यानी कि गाइज ये रेड वाली लाइन यूज़ करनी है। तो गाइज अगर आप यहाँ पे अभी हमारी एनिमेशन देखेंगे तो मतलब जिस हिसाब से मैं एक बिगनर हूँ उस हिसाब से मतलब ठीक ही लग रही है। अब बस हमें इसकी लैंडिंग बनानी है यहाँ पर। तो लैंडिंग करते वक्त यूजुअली एक बंदा क्राउच होता है, तो हमें इसे भी क्राउच करवाना पड़ेगा। ओके तो गाइज ये फिलहाल इतनी एनिमेशन क्रिएट हो गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा प्लेयर ऐसे आके जंप करके यहाँ पे लैंड करके वापस खड़ा हो जाता है। तो अब ना मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे हमें कैमरा एंगल चूज करना है कि हम कहाँ से इस पूरी एनिमेशन को दिखाना चाहते हैं। उसके लिए गाइज हमें यहाँ पे कैमरा वाला ऑप्शन चूज करके क्रिएट कर देना है। तो इस कैमरा के एंगल को मैं ऊपर लेता हूँ और मेरे ख्याल से ना जो कैमरा एंगल है वो यहाँ पे हमें थोड़ा नीचे से रखना चाहिए ताकि वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगे। एक बार पीछे देखते हैं कि पूरा नज़र आ रहा है कि नहीं। हाँ तो मेरे ख्याल से ये वाला ना थोड़ा सा कैमरा इधर कर देना चाहिए हमें। लेकिन अगर हम चाहे कि कैमरा में भी मूवमेंट चाहते हैं हम, तो हम वो भी कर सकते हैं। हम सिंपली कैमरा को यहाँ से ले जाएंगे थोड़ा सा आगे की तरफ और थोड़ा सा कर देते हैं हम इसे ऐसे रोटेट, थोड़ा सा गए तीन चार फ्रेम्स आगे।
मैं इसे और थोड़ा सा आगे लेने वाला हूँ कैमरा को। तो गाइस फिलहाल मेरा ना उतना ज़्यादा स्मूथ नहीं लग रहा है क्योंकि मैंने जल्दबाजी में कैमरा के फ्रेम्स डाले हैं, लेकिन आप चाहे तो आराम आराम से डाल के ये भी अच्छे से कर सकते हैं। और गाइस एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बोलनी है कि अगर आप कभी कोई ऐसी एनिमेशन बना रहे हैं जो बार बार रिपीट हो रही है, जैसे वॉकिंग एनिमेशन, तो आप सिंपली इस पर ऐसे सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करके आगे यहाँ पे कंट्रोल प्लस वी से पेस्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि जो मैंने वहाँ पीछे किया, मैं यहाँ पे पेस्ट कर दिया है वो ही, तो जिस वजह से वो फिर से वैसा ही लग रहा है, लेकिन फिलहाल कंट्रोल प्लस जी से मिटा देते हैं। और गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस एनिमेशन के F P S sixty F P S दे रख देना ताकि आपको ये बहुत ज़्यादा स्मूथ लगे। तो आपको गाइस सिंपली ऐसी बहुत सारे सीन्स क्रिएट कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने वीडियो एडिटर में इन सब सीन्स को ले आकर इसमें अपनी मर्जी से साउंड इफेक्ट्स, म्यूजिक या जो भी आप लाना चाहते हैं वो ला देना। उम्मीद है कि ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।